नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Brain Bucks India के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले एक नए चैप्टर की, जिसका नाम है Figure Analogy, चित्र सादृश्यता। अब दोस्त थोड़ी सी इसकी अगर हम बात करें, इसके कॉन्सेप्ट्स की अगर हम बात करें, तो जिस प्रकार पहले का दूसरे से रिलेशन होता है, सेम टू सेम थर्ड का फोर्थ से होता है दोस्त। जिस प्रकार पहले का रिलेशन दूसरी आकृति से होगा, सेम टू सेम थर्ड का फोर्थ से होगा। ये चीज आप समझ पाए कि अगर पहले के दूसरे चित्र में जब हम चेक करें, पहले चित्र से सेकंड चित्र को जब चेक करें, अनुपात का दोनों में साइन हो, विशेषता क्या है, अनुपात समानुपातों का रिलेशन का साइन होगा। ठीक है दोस्त, अब पहले चित्र से सेकंड चित्र पे जब हम चेक करेंगे तो या तो ऑपोजिट चल रहा होगा, या वाटर इमेज चल रहा होगा, या मिरर इमेज का कॉन्सेप्ट चल रहा होगा, या आकृतियों की वृद्धि होगी, या 90 डिग्री, 45 डिग्री, 180 डिग्री मूव कर रहा होगा। ठीक है दोस्त, समझ पाए? जो भी रिलेशन लगेगा हम वही एप्लीकेबल करेंगे थर्ड का फोर्थ में, थर्ड का फोर्थ में। तो पहला सवाल आप लोगों की स्क्रीन के सामने है, इसका जल्दी से आप जवाब करके हमें बताइए। तो पहले सवाल को देखते हैं दोस्त, पहले सवाल को हल करते हैं, पहले सवाल को हल करते हैं। देखो यहां पे जो पहली आकृति है ये अनुपात का साइन हो गया, दूसरी में चेक करो, पहली से जब दूसरी में देखा हमने, देखो पहली में एक डार्क सर्कल है, एक ब्लैंक सर्कल, ठीक है। जब दूसरी आकृति में चले तो ये रिवर्स ऑर्डर में हो गया, जो सर्कल था ब्लैंक वो ऊपर चला गया, डार्क वाला नीचे आ गया, डार्क वाला नीचे आ गया। अब यहां पे इस रो में देखो ये वाली इधर थी, राइट साइड में थी, ये कहाँ आ गई, लेफ्ट साइड में आ गई। दो रो, ये जो दो रो थी ये कहाँ आ गई, लेफ्ट साइड में। बाकी इसमें कोई चेंज नहीं हुआ, बाकी इसका ऑपोजिट हो गया, ऊपर था नीचे आ गया ऑपोजिट। तो सेम टू सेम हम इसमें करेंगे, इसमें करेंगे। तो देखो दोस्त यहाँ पे जो दोनों आकृति है, दोनों आकृति है उसको ध्यान से देखो कि सेम आकृति है क्या, दोनों ही सेम आकृति है, बिल्कुल सेम आकृति दिख रही है। तो इसका ऑपोजिट क्या होगा, देखो तीर के सामने क्या है, ब्लैंक है, तीर के सामने क्या है, ब्लैंक है। तो जब रिवर्स में होगा तो तीर के सामने हमेशा क्या आएगा, ब्लैंक वाला पार्ट आएगा। तो चेक करो, देखो डी ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गया, खत्म हो गया यहाँ से। क्या सी होगा, क्या नहीं होगा, या तो होगा ए या होगा बी। पर यहाँ पे ये जो दो साइन है ये इसके रिवर्स में आ जाएंगे, मतलब इस साइड में होंगे। चेक करो ऑप्शन नंबर एक में है क्या, नहीं है, तो गलत हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, B is the correct answer of this question. समझ पाए आप? ऑपोजिट हो रहा है दोस्त, ऑपोजिट हो रहा है, ठीक है, क्लियर है। आगे वाले सवाल पे मूव करते हैं। अगले वाले सवाल को अगर हम देखें तो आगे वाला सवाल आप लोगों की स्क्रीन पे आ चुका है, फटाफट से इसको सॉल्व करेंगे, इसमें रिलेशन फाइंड आउट करेंगे। देखो जो पहली आकृति है उसमें तीन सिंबल दे रखा है, तीन चित्र दे रखे हैं, ठीक है। अब दूसरी में भी सेम तीन ही है, पर चेक, चेक करो उनकी जो प्लेस वैल्यू है वो चेंज कर दी क्या, जो प्लेस है उनका वो चेंज कर दिया है। देखो त्रिभुज अपनी जगह फिक्स है, त्रिभुज अपनी जगह फिक्स है, तो ध्यान दो ये जो बॉक्स होगा, अच्छा ये जो लास्ट वाली आकृति होगी, लास्ट वाली, वो अपनी जगह फिक्स रहने वाली, मतलब वो अंत में ही आएगी, अंत में ही आएगी। तो देखो D option eliminate, C option eliminate, समझ पा रहे? दो ऑप्शन तो हमने खत्म कर दिए, या तो होगा ए या होगा बी। अब यहाँ पे, यहाँ पे जब हमने पहले वाले में चेक करा, इन दोनों ने अपनी प्लेस वैल्यू चेंज कर दी, स्थान बदल लिया, तो बॉक्स आ जाएगा मिड में और ये आधा आधा वृत्त आ जाएगा कहाँ पे, पहले। तो यहाँ पे तो रिवर्स हो रहा है, रिवर्स हो रहा है, तो ये तो गलत हो जाएगा option number B. Option number A is the correct answer of this question. A answer यहाँ पे सही हो जाएगा दोस्त। समझ पाए? आसान था, कोई मुश्किल नहीं था क्वेश्चन, केवल थर्ड वालों वाले ने, थर्ड वाले डायग्राम ने, थर्ड वाली आकृति ने अपना प्लेस चेंज नहीं किया, बाकी पहली और दूसरी ने एक दूसरे से इंटरचेंज कर लिया दोस्त, इंटरचेंज कर लिया अपनी जगह। क्लियर है दोस्त? आगे चले, अगले सवाल को हम मूव करते हैं और अगला सवाल आप लोगों की स्क्रीन पे ये रहा दोस्त। जल्दी से इसको सॉल्व करो आप, जल्दी से इसको सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पे पहली आकृति में हमारे पास दो, दो तीर के निशान, ठीक है, दो तीर के निशान है। जब सेकंड में चेक करें तो ये वाली तो अपनी जगह नहीं बदलेगी, ये जो, ये जो तीर है ये 45 डिग्री, 45 डिग्री क्लॉकवाइज मूव कर रही है, क्लॉकवाइज 45 डिग्री मूव कर गई। तो सेम कॉन्सेप्ट हम आगे वाले में एप्लीकेबल करेंगे, थर्ड से फोर्थ में एप्लीकेबल करेंगे। तो थर्ड में दो रो है, ये तो अपनी जगह फिक्स होगी, ये तो अपनी जगह फिक्स होगी दोस्त, और जो बीच वाली दो है ये 45 डिग्री क्लॉकवाइज मूव करेगी घड़ी की सुई के, तो कैसे हो जाएगा, ऐसे साइन हो जाएगा तिरछा, ठीक। चेक करो किसमें है, ये तो होगा नहीं, रिवर्स में चले गए तीर, ये भी होगा नहीं, ऑपोजिट जा रहे हैं, ये होगा नहीं, तो option number B is the correct answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्त, ऑप्शन नंबर बी। तो आप समझ पा रहे हैं कितने आसान क्वेश्चन होते हैं, कोई मुश्किल नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ हमें कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना। जो रिलेशन पहले का दूसरे से लग रहा है सेम टू सेम थर्ड का फोर्थ से रिलेशन लगेगा। आगे वाले सवाल को डील करते हैं हम, आगे वाले सवाल को देखते हैं, और आगे वाला सवाल ये रहा दोस्त आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है।
यहाँ पे थोड़ा सा टिपिकल होने वाला आप लोगों के लिए, क्योंकि ये देखो जो पहली आकृति है इसको सेकंड में चेक करो, सेकंड में चेक करो, ये जो बॉक्स है अर्ध चाँद है, अर्धवृत्त है, ये 90 डिग्री क्लॉकवाइज मूव कर चुका है, 90 डिग्री क्लॉकवाइज मूव कर। अब एक बात बताओ, ये जो ऊपर साइन है ये ऊपर होना चाहिए, ठीक है दोस्त, कैसे होना चाहिए? ऐसे होना चाहिए, ठीक है, ऐसे होना चाहिए। ये जो साइन है ये ऐसे होना चाहिए, ठीक है, ये वाले बिल्कुल सीधी रो है, ये वाला त्रिभुज ऐसे होना चाहिए था, पर इसने क्या करा, अपनी ऑपोजिट कर लिया, अपनी पोजीशन को ऑपोजिट कर लिया, अपनी पोजीशन को ऑपोजिट में नीचे ले आया, और जो है, ठीक है, वो भी बदल चुका। देखो ये सीधी लाइन यहाँ है दूर, तो ये दूर ही रही सीधी लाइन, सीधी लाइन, और जो पास वाली लाइन है वो पास ही रही, ठीक है दोस्त। अब हम सेम इसमें एप्लीकेबल करेंगे। अगर ये 90 डिग्री मूव करेगा क्लॉकवाइज तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है, समझ पा रहे हैं, इस तरीके से हो, तो चारों में इस तरीके से। पर ये जो दोस्त ये कैसे होगा, यहाँ पे होगा और ये तिरछी लाइन ऐसे होगी, ठीक। इसको अभी हमने चेंज नहीं करा, अब इसको चेंज करते हैं, ऑपोजिट होगा। अच्छा, जो पास में लाइन है, जो पास में लाइन है सीधी, वो पास में ही रहेगी, पास में ही रहेगी, और जो तिरछी लाइन है, तिरछी लाइन है वो ऐसे चली जाएगी, वो ऐसे चली जाएगी। तो चेक करो किस ऑप्शन में ऐसी है। तो अगर देखो ये वाला गलत हो जाएगा क्योंकि ये सीधी लाइन तो यहाँ आनी चाहिए थी, ये वाला होगा नहीं, ऊपर है, ऊपर है, तो ए ऑप्शन केवल हमें नजर आ रहा है जिसमें सीधी लाइन पास में आपके, ठीक है, सीधे लाइन पास में, और ये जो तिरछी है वो ऐसे है, ठीक है। समझ पाए आप कितना टिपिकल था। थोड़ा सा मुश्किल होने वाला पर आसान है, आप कॉन्सेप्ट को समझ पाओ तो आसान है। ये 90 डिग्री, इसमें कोई दिक्कत नहीं है हमें, तो ये भी 90 डिग्री मूव करेगा तो ये 90 डिग्री ऐसे बन गया। पर जब हमने इसको चेक करा, जब ये 90 डिग्री मूव करता है, अगर इसके जुड़ा हुआ होता, अगर ये चेंज नहीं करता तो ये कैसे होता, जो यहाँ पे जो ये जो देखो ऊपर किनारे पे सीधी स्ट्रेट लाइन है तो किनारे पे सीधी स्ट्रेट लाइन, बाकी तिरछी होगी, ठीक है, ऐसे होता। अगर चिपका रहता, कोई चेंज नहीं होता तो ऐसे होता, पर इसने चेंज कर लिया। देखो जो पास की लाइन है वो पास ही रही, जो दूर स्ट्रेट लाइन थी वो दूर स्ट्रेट चली गई, मतलब ऑपोजिट कर दिया इसने। तो हम भी क्या करें, जब इसको मूव करें तो यहाँ पे देखो ऊपर, ऊपर की तरफ ऊपर वाले छोर पे तिरछी लाइन है तो यहाँ पे तिरछी गई, और फिर स्ट्रेट लाइन बीच में मिड में, तो स्ट्रेट लाइन पास में ही होगी, जो तिरछी होगी वो ऐसे हो जाएगी। बताओ ठीक है, हो रही है दोस्त, पहले सवाल में ही हो रही है, पहले सवाल में जो स्ट्रेट लाइन है वो मिड में ही रहेगी, ठीक है, मिड में ही रहेगी। तो option number A is the correct answer of this question. हम मूव करते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर मूव करते हैं। चलो दोस्त आगे वाले सवाल में क्या कुछ खास है आप लोगों के लिए, ये रहा सवाल, जल्दी से इसको सॉल्व करेंगे। देखो इसमें क्या हो रहा है दोस्त, पहले हमें एक दो और तीन लाइनें दे रहे हैं। दोबारा देखो इस सवाल को, इन लाइनों को, इन लाइनों के सिरों को मिलाने से एक दो तीन चार पाँच छः, छः षटभुज बन रहा है दोस्त। तो यहाँ पे देखो एक दो तीन चार पाँच छः, षटभुज यहाँ पे बन रहा है, षटभुज यहाँ पे बन रहा है। तो इन्होंने क्या करा, जैसा पैटर्न इन्होंने अपनाया हमें भी सेम टू सेम वैसा ही पैटर्न अपनाना, वैसा ही। तो हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे एक दो तीन और चार, इनको मिला दिया। अब ऐसा ऑप्शन चार रेखाओं वाला, देखो सी होगा नहीं, बी होगा नहीं, लड़ाई किसमें, ए और डी में है, पर ए में बिल्कुल स्ट्रेट बना दिया, जबकि जबकि इसमें जब विकर्णवत हमने इनको ऐड करा सबको तो तिरछा बन रहा, तो तिरछा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। D option is the correct answer of this question. आप इसको समझ पाए, केवल छोरों को मिलाना है, जो इसके छोर हैं उनको मिलाना है, लाइनों को मिलाना है, और फिर जो आकृति मिले वही करेक्ट हो जाएगी, वही करेक्ट हो जाएगी। चले आगे अगले क्वेश्चन पे। अगर हम अगले क्वेश्चन को मूव करें तो ये रहा दोस्त आपका अगला क्वेश्चन। यहाँ पे क्या है देखो, यहाँ पे पहली आकृति से जब दूसरी आकृति को मूव कर रहे हैं तो पॉइंट है, पॉइंट है यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे था, यहाँ पे आ रहा है, मतलब 45 डिग्री वामाव्रत चल रहा है, एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है। तो यहाँ पे जो एरो था वो 45 डिग्री इतना ही मूव करा तो सीधा आ गया। तो हमें क्या करना है, सिर्फ पूरी आकृति को 45 डिग्री पे एंगल पे मूव कर देना है एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज नहीं दोस्त, एंटी क्लॉकवाइज। तो यहाँ पे जब चेक करें ये वाला बिंदु कहाँ जाएगा, कॉर्नर में आ जाएगा। कहाँ पे आ जाएगा, कॉर्नर में। तो पहला ऑप्शन तो एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है वो विकर्णवत मिल रहा है बॉक्स, विकर्णवत, विकर्णवत मिल रहा है तो डी तो गलत हो जाएगा, डी तो गलत हो जाएगा। और ये बी वाला है वो सेम टू सेम है, सेम टू सेम। अच्छा इसको पूरी आकृति को ही मूव करना है हमें, क्योंकि यहाँ पे एरो भी तो मूव करी है और सर्कल भी मूव करा। तो ये जब इसको 45 डिग्री ये वाला जो तिरछा होगा वो ऊपर होगा, आ जाएगा, ठीक है, ऊपर आ जाएगा, क्योंकि 45 डिग्री का जो ये वाला तिरछा है विकर्ण वो कहाँ होगा, यहाँ आ जाएगा, मतलब लाइन सीधी हो जाएगी, ऐसे हो जाएगा, ठीक है, कैसे हो जाएगा, ऐसे।
तो किस ऑप्शन में दिख रहा है? सी ऑप्शन में दिख रहा है, सी ऑप्शन, क्योंकि ये 45 डिग्री मूव ही नहीं करा। चित्र में भी सेम आकृति है देखो, और इसमें भी सेम आकृति, पर 45 डिग्री जब एंगल मूव ही नहीं कर रहा, मूव ही नहीं कर रहा, तो कैसे सॉल्व होगा? नहीं होगा। तो C option is the correct answer of this question. Next question की अगर हम मूव करें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, तो अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट से आप सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पे हमने क्या चेक करा, पहली आकृति में चार एरो है, दूसरे में भी चार एरो है, तो चेंज क्या हुआ, ऑपोजिट हो गए सारे के सारे। देखो पहले ऊपर तीर था, राइट में देख रहा था, अब की बार लेफ्ट में देख रहा है, जो लेफ्ट में देख रहा है वो राइट में देख रहा है, जो लेफ्ट में देख रहा है वो फिर राइट में देख रहा है, और जो राइट में देख रहा है वो लेफ्ट में, मतलब सब तीर एरो ऑपोजिट हो रहे हैं। तो यहाँ पे जो दो राइट में देख रहे हैं वो दो लेफ्ट में देखेंगे, लेफ्ट में, और जो दो इस साइड में देख रहे हैं वो इस साइड में देखेंगे, ठीक है। कौन सा ऑप्शन होगा? तो ए ऑप्शन तो गलत हो जाएगा, बी ऑप्शन हमें सही मिल रहा है, सी ऑप्शन गलत, डी ऑप्शन गलत। तो समझ पा रहे हैं आप कैसे सोल्व हुआ, बहुत आसान था, सिंपल है। आगे चले अगले क्वेश्चन पे अगर हम मूव करें तो आज की क्लास का अंतिम सवाल आप लोगों की स्क्रीन पे अवेलेबल है, जल्दी से फटाफट से इसको सॉल्व करो। देखो यहाँ पे एक, एक चेहरा दिया हुआ है, एक इमोजी दिया हुआ है, इमोजी, और जब इसको सेकंड में चेक करें, सेकंड में चेक करें तो ऑपोजिट हो गया भैया, कि जो डार्क सर्कल, डार्क आई वाला पार्ट जो राइट की तरफ देख रहा था वो लेफ्ट की तरफ देख रहा है, लेफ्ट की तरफ देख रहा है, ठीक है। तो ऑपोजिट वाला रूल लग रहा है, कॉन्सेप्ट क्या लग रहा है, ऑपोजिट वाला, ऑपोजिट। क्या इसके इसमें चेंज हो रहा है मुख में? नहीं हो रहा, इस मुख में चेंज नहीं हो रहा दोस्त, नहीं हो रहा। तो सभी में यही कॉन्सेप्ट है, देखो सभी में यही है, मुख में कोई चेंज नहीं हो रहा, मुख में कोई चेंज नहीं हो रहा, मुख में कोई चेंज नहीं हो रहा। पर जो डार्क वाला पार्ट है वो अगर डाउन में देख रहा है, नीचे की ओर देख रहा है, तो वो अप हो जाएगा, अप हो जाएगा ऊपर। कौन से चित्र में दिख रहा है? डी ऑप्शन। बताओ, इतना सिंपल है, फटाफट से देखो, सॉल्व करो, आसान है, आपका नंबर पक्का है। तो आज के सेशन को यही खत्म करते हैं। अगर आपको पसंद आया सेशन तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक पहुंचाइए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।